करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान। मानवता के मंदिर में हो, मानवता के मंदिर में हो प्रेम का अमृत पान। करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान। होठों से गा लो, हाथों से बजा लो, दिल के तार गीत से जोड़ लो। हर प्राणी है प्रभु की प्रतिमा। क्या? हर प्राणी है प्रभु की प्रतिमा, हर प्राणी है प्रभु की प्रतिमा, हर घर उसका मंदिर। हर प्राणी है प्रभु की प्रतिमा, हर घर उसका मंदिर। अरे मंदिर मस्जिद गिरजे सारे, मंदिर मस्जिद गिरजे सारे, उसकी पूजा के घर। मंदिर मस्जिद गिरजे सारे, उसकी पूजा के घर। हिंदू मुस्लिम jain ईसाई, हिंदू मुस्लिम jain ईसाई, सबका एक ही गान। करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान। मानवता के मंदिर में हो, मानवता के मंदिर में हो प्रेम का अमृत पान। करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान। मानवता के सरवर पर हम, मानवता के सरवर पर हम, मानवता के सरवर पर हम ऐसा वृक्ष लगाएं। मानवता के सरवर पर हम ऐसा वृक्ष लगाएं। अरे छाया दे जो पथहारों को, छाया दे जो पथहारों को, सबकी प्यास बुझाए। भूखों को भोजन दे कर ही, भूखों को भोजन दे कर ही पूजे श्री भगवान। करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान। मानवता के मंदिर में हो, मानवता के मंदिर में हो प्रेम का अमृत पान। करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान।
देखो भाई, कहीं भी अच्छे गीत चल रहे हो या भगवान की भक्ति चल रही हो तो मिट्टी की मूर्ति बन के नहीं रहना चाहिए। लोग यूं हाथ में हाथ डालकर बैठे हैं, सोच रहे हैं हम इसी जन्म में गाएं या अगले जन्म में गाएंगे। हम्म? मिट्टी की मूर्ति मत बनो। मोबाइल भली डिस्चार्ज हो पर हमारी जिंदगी। मानव है हम हर मानव का मिलकर बोझ उठा ले। मानव है हम हर मानव का मिलकर बोझ उठा ले। अरे मानव ही क्यों हर प्राणी की, मानव ही क्यों हर प्राणी की सेवा स्वयं संभाले। मानव ही क्यों हर प्राणी की सेवा स्वयं संभाले। मदद करे जो दीन दुखी की, मदद करे जो दीन दुखी की, वो सच्चा इंसान। करे हम मानव का सम्मान, करे हम मानव का सम्मान। चंद्र सभी का खून एक है। Chandraprabhji महाराज का ये गीत पूरे देश में चलता है। चंद्र सभी का खून एक है, चंद्र सभी का खून एक है, सबका एक ही साई। चंद्र सभी का खून एक है, सबका एक ही साई। भेदभाव के स्वार्थ फिर क्यों, भेदभाव के स्वार्थ फिर क्यों लेते हैं अंगड़ाई। सबको गले लगा कर साधे, सबको गले लगा कर साधे, मानव धर्म महान। करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान, करें हम मानव का सम्मान। आप सब लोगों के लिए मंगल प्रेम, दुआएं और शुभकामनाएं। सत्संग माला निरंतर हमारे जीवन की चेतना के साथ इस तरह आत्मसात होती जा रही है कि जैसे कभी-कभी तो ऐसा होता है कोई बात सुनने के लिए प्रयास करना पड़ता है, और कभी-कभी कुछ बातें ऐसी होती है जो अनायास उतर जाया करती है, जैसे अगरबत्ती की सुगंध को सूंघने का प्रयास नहीं करना पड़ता, उसकी सुगंध हमारे नासापुटों में स्वतः समा जाया करती है। ये सत्संग माला के दिव्य बोल प्रयास नहीं करना पड़ रहा है जिंदगी को सुधारने के लिए, बोल भीतर उतरते जा रहे हैं और जिंदगी सुवासित होती जा रही है। आज का एक बहुत प्यारा सा दिव्य बिंदु है हमारे अपने समझने और समझाने के लिए, और वह है हर कोई व्यक्ति अपने जीवन का इंजीनियर कैसे बने। क्या बने? हर कोई व्यक्ति हम अपनी जिंदगी का इंजीनियर कैसे बने। हमारी जिंदगी अगर मुझे कोई पूछे कि यूं तो हम देखेंगे लोहा लोहे से ज्यादा कीमती दुनिया में शायद स्टील होगा, स्टील से ज्यादा कीमती दुनिया में पीतल होगा, पीतल से ज्यादा कीमती दुनिया में तांबा हो सकता है, और तांबे से ज्यादा कीमती दुनिया में क्या होगा? बोलो बोलो, चांदी हो सकती है, और चांदी से ज्यादा कीमती बोलो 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 है सोना हो सकता है, और सोने से ज्यादा कीमती हमारी माताओं के नाक में क्या जड़ा है? क्या जड़ा है? हीरा जड़ा हुआ है, वो कीमती हो सकता है। और उससे भी ज्यादा कीमती शायद जो भारत से बाहर चला गया हमारा अपना कोहिनूर हीरा हो सकता है। पर मैं आपको बता दूं, इन सब की कीमत फिर भी आंकी जा सकती है, पर दुनिया में एक ऐसी चीज ईश्वर ने हम सबको उपहार के रूप में दी है जिसका मूल्यांकन करना, जिसकी कीमत आंकना इंसान के बस की रोग नहीं है। अरे सारी दुनिया भर की दौलत अगर एक साथ खड़ी कर दी जाए, सारी दुनिया भर की दौलत अगर एक साथ खड़ी कर दी जाए, तब भी तराजू के पलड़े पर दो चीजें रख रहा हूं, एक और है पूरी दुनिया की दौलत, दुनिया के सारे हीरे, दुनिया के सारे आभूषण, दुनिया का सारा सोना चांदी एक तराजू के पलड़े पर है, और दूसरे पलड़े पर है हमारा अपना जीवन। एक बार आत्मा पर हाथ रख के पूछो, दोनों में ज्यादा कीमती कौन है? जिंदगी है तो कोहिनूर है, जिंदगी है तो दुनिया है, जिंदगी है तो दुनिया का मोल है। और अगर जीवन नहीं है, याद करो जब सिकंदर महान भारत को जीतकर बाहर निकल रहा था, और जब दुनिया को जीतता हुआ बाहर आया, मध्य भारत में पहुंचा था, तब उसे एक बुढ़िया मिली थी, और बुढ़िया ने सिकंदर महान से कहा था कि तू कौन है? उसने कहा मैं सिकंदर महान हूं। बुढ़िया ने कहा अरे वाह अरे वाह, बड़ा मुंह मियां मिट्ठू आया, अपने मुंह से अपने आप को महान कह रहा है, कोई बात नहीं, कहां से आया है? कहा मैया मैं यूनान से आया हूं। यूनान से? यूनान से आया है, क्यों आया है? रास्ते भर के सारे देशों को जीतता हुआ आया हूं, तो हमारे देश में क्यों आया है? सिकंदर ने कहा मैं भारत को जीतने के लिए आया हूं। और तब बुढ़िया ने सिकंदर से कहा मुझे एक बात का जवाब दे, भारत को जीतने के बाद क्या करेगा? क्या कहा? ध्यान से सुनना बुढ़िया के प्रश्न को। सिकंदर महान की बोलती बंद जिंदगी में पहली बार हुई थी, और तब बुढ़िया ने, भारत की उस महान नारी ने सिकंदर को चैलेंज करते हुए पूछा था, तुम मुझे बता कि तुम भारत को जीत लेगा उसके बाद क्या करेगा? उसने कहा और देशों को जीतूंगा। बुढ़िया ने कहा और देशों को जीत कर क्या करेगा? उसने कहा पूरी दुनिया को जीत लूंगा। बुढ़िया ने कहा मेरा अंतिम प्रश्न, पूरी दुनिया को भी जीत लेगा तो क्या करेगा? सिकंदर ने कहा पूरी दुनिया को जीत लूंगा तो शांति की रोटी खाऊंगा। बुढ़िया ने मुस्कुराते हुए कहा बेवकूफ, अभी कौन सी शांति की रोटी की कमी है जो बागम बाग मचाए चल रहा है?
अभी तेरे पास कौन सी सुख की रोटी की कमी है? और बुढ़िया ने कहा था, सिकंदर याद रखना, जो इंसान अपनी जिंदगी में बेलगाम इच्छाओं और लालसाओं और वासनाओं का गुलाम होकर आगे बढ़ता चला जाता है, एक दिन उसे अपनी ही जिंदगी से पछतावा करना पड़ता है। और तब सिकंदर जब यूनान के करीब पहुंच रहा था, जब सिकंदर, मैं आपको यह बताना चाहता हूं हमारी जिंदगी का मोल क्या है। और जब सिकंदर यूनान के करीब पहुंच रहा था तो उसकी तबीयत बिगड़ गई। दुनिया का वो महान सम्राट जिसने पूरी दुनिया को जीता था और जिसके नाम के साथ पूरी दुनिया महान सिकंदर लगाने को मजबूर हो गई थी, उसकी सत्ता, संपत्ति और हथियारों के बलबूते पर उसने पूरी दुनिया पर कब्जा कर लिया था। मैं आपको ये बता देना चाहता हूं, वो सिकंदर बत्तीस साल की जिंदगी भी जी ना पाया। और तब वो यूनान के करीब पहुंचा, तबीयत बिगड़ी, बिगड़ती चली गई, बिगड़ती चली गई। राजवैद्यों ने हाथ छटक दिए, तांत्रिकों ने हाथ छटक दिए, मांत्रिकों ने हाथ छटक दिए और सबने कहा सिकंदर महान, अब आपका शरीर क्या है, छूटने वाला है। और तब मरते मरते सिकंदर ने एक दांव खेला। हर अमीर आदमी के लिए अब की जो मैं दो लाइनें कह रहा हूं उसकी जिंदगी के लिए चैलेंज बनकर आएगी। और तब मरते मरते सिकंदर ने अपने पास खड़े हुए डॉक्टरों से कहा कि डॉक्टर्स, अगर तुम मुझे केवल चौबीस घंटे की जिंदगी, कितनी, दुनिया भर को जीतने वाला सिकंदर गिड़गिड़ा रहा था, गिड़गिड़ा रहा था, हाथ जोड़कर डॉक्टरों से बात कर रहा था कि मुझे केवल चौबीस घंटे की जिंदगी दे दो, क्योंकि मेरी मां आने वाली है और मैं मरने से पहले अपनी मां का मुंह देखना चाहता हूं। डॉक्टरों ने कहा नामुमकिन। अरे कहा मैं तुम्हें अपने भार जितना सोने तुम्हें दूंगा। डॉक्टरों ने कहा सिकंदर साहब, क्या सोने से कोई जिंदगी थोड़ी बचाई जा सकती है? सिकंदर ने तब दूसरा दांव खेला और कहा मुझे बारह घंटे की जिंदगी दे दो, मैं दुनिया का आधा साम्राज्य डॉक्टर्स तुम्हारे नाम कर दूंगा। डॉक्टरों ने कहा सिकंदर साहब इम्पॉसिबल, दुनिया के आधे साम्राज्य से आपको बारह घंटे की जिंदगी नहीं मिल सकती। और तब सिकंदर की सांसें लड़खड़ा रही थी, नाड़ियां हिलती जा रही थी और डॉक्टर ने कहा सिकंदर साहब हो रहा है इंतकाल। और तब सिकंदर ने अंतिम दांव खेलते हुए कहा कि अगर कोई मुझे छह घंटे की जिंदगी दे दे तो पूरी दुनिया का साम्राज्य उसके नाम कर दूंगा। और तब डॉक्टर ने हाथ छटक दिए, सिकंदर की सांसें लड़खड़ाने लगी, शरीर छूटने लगा और लड़खड़ाती हुई सांसों से सिकंदर की आंख में पहली बार आंसू आ गए। और आंसू टपकाते हुए उसने अपने पास में खड़े हुए इतिहासकारों से कहा, मेरे मरने के बाद, मेरे मरने के बाद मेरे जिंदगी की अंतिम पंक्ति इतिहास के लिख देना, वो सिकंदर महान जिसने पूरी दुनिया को जीता पर अपनी ही जिंदगी से हार गया।
खुद की जिंदगी से हार गया, दुनिया भर को जीतने वाले सिकंदर के हाथ में यह भी न बचा कि वो अपनी छह घंटे की जिंदगी और पाले। मेरे भाई, अपन लोगों को दरअसल क्या है, जिंदगी इतनी मुफ्त में मिली है ना। नल में अगर पानी बेकार बहे तो हमें खटकता है क्योंकि इसका बिल आता है। गैस का चूल्हा पांच मिनट बेकार जले तो सासू मां बाहर से टोकती है, बिंदनी गैस जल रहे, क्यों? क्योंकि उसका बिल आता है। पंखा बेकार जले तो बंद करते हैं क्योंकि उसका बिल आता है। एसी बेकार जले तो बंद करते हैं, उसका बिल आता है। गाड़ी में हम पीछे बैठे हैं, लाल बत्ती पर अपनी गाड़ी खड़ी है और झट से ड्राइवर को कहते हैं बंद कर क्योंकि तेल बेकार जल रहा है। क्यों? क्योंकि उसका बिल आ रहा है। जिंदगी पूरी बेकार चली जाए पर आदमी को एहसास नहीं होता क्योंकि उसका कोई बिल नहीं आता। पूरी जिंदगी आदमी की बेकार चली जाती है पर आदमी को एहसास नहीं होता। कल्पना करो अगर हम सबको दो हजार रुपया घंटा में जिंदगी मिले, अब आप क्या क्या करोगे? बैठे बैठे गप्पे मारोगे, तेरी मेरी में बातें करोगे, पड़ोसियों के लिए माथा फोड़ी करोगे, घर में छाती कूटे करोगे, धंधे में सिरपची करोगे। दो हजार रुपया घंटे में जिंदगी मिल रही है, आप ऐसे भागेंगे, ऐसे करेंगे, अरे अरे ये करो, अरे दो हजार रुपया घंटा लग रहा है, फटाफट कर, फटाफट कर, फटाफट फटाफट कर, क्योंकि आपको पता है हर मिनट का यहां पर मोल लग रहा है। मैं आपको यह बता देना चाहता हूं, जिंदगी अनमोल है। हम इसका मोल इसलिए न आंक पाए क्योंकि हमें कैसे मिली है? मुफ्त में मिली है। आओ इस मुफ्त में मिली हुई जिंदगी के मूल्यांकन से गुजरते हैं, इसका कुछ कायाकल्प करते हैं, अपने आप के इंजीनियर बनकर, अपने आप का कायाकल्प करने के लिए। देखो भाई, इंजीनियर का काम क्या होता है? मशीनें बनाना। इंजीनियर का काम क्या होता है? मशीनें बनाना। कोई है आप में इंजीनियर? कोई है? हाथ खड़ा करो, आप इंजीनियर हैं, आगे आइए महावीर जी, जरा बताएंगे इंजीनियर का काम क्या क्या होता है? इंजीनियर क्या क्या करते हैं दुनिया में?
ड्राइंग बनाते हैं और फिर मशीन्स बनाते हैं, उसके हिसाब से एग्जीक्यूट कराते हैं काम को।
ड्राइंग बनाते हैं, ठीक है, मशीन बनाते हैं, ठीक है, और कंप्यूटर भी इंजीनियर बनाते हैं, सड़कें भी इंजीनियर बनाते हैं, बड़ी बिल्डिंगें भी इंजीनियर बनाते हैं, बड़े पुल भी इंजीनियर बनाते हैं, बड़ी बड़े कल कारखाने भी इंजीनियर बनाते हैं।
हाँ, कंप्यूटर बनाते हैं,
ये सब काम इंजीनियर करते हैं ना।
बराबर है।
इंजीनियर का काम है मशीनों को बनाना। केवल मशीनें बनाते ही नहीं हैं, अगर खराब हो जाए तो उनको ठीक करने की जवाबदारी कौन उठाते हैं वापस?
इंजीनियर।
आओ हम अपनी life के इंजीनियर बनते हैं, अपनी अपनी जिंदगी को ठीक करते हैं। दो तरह के इंजीनियर बनेंगे, जैसे इंजीनियर मशीनों को बनाता भी है, हम अपनी जिंदगी को बनाएंगे भी। और अगर मशीनों में कोई गड़बड़ हो गई है, खटर पटर चलनी शुरू हो गई है, गड़गड़ करनी शुरू हो गई है, रोकथाम चलनी शुरू हो गई, तो दूसरा काम हमें करना पड़ेगा, अपने जीवन का इंजीनियर बनकर अपने जीवन की मशीनरी को ठीक करने का भी काम करना पड़ेगा।
आप इंजीनियर पास किए हुए हैं, अच्छी बात है।
हाँ जी,
आओ आज हम life के इंजीनियर बनते हैं। किसके?
life के।
अपनी मशीनों को ठीक करते हैं, अपनी जिंदगी को ठीक करते हैं, जीने के तौर तरीकों को ठीक करते हैं। और अगर जीवन की मशीनों में कोई गड़बड़ हो गई है तो उसे थोड़ा सा या जीवन के इंजीनियर बने उससे पहले एक घटना के साथ आज की बात को आगे बढ़ा रहा हूं।
रिपेयरिंग करते हैं।
कहते हैं एक संत, बड़ी विचित्र प्रकृति के संत थे, जहां जाते वहां पर प्रवचन जरूर करते, और न केवल प्रवचन जरूर करते, अपितु तो अपने हर प्रवचन में सारी बातें नहीं करते, पर अंत में जाकर एक कहानी जरूर कहते। जैसे समझ लो वो पूना से रवाना हुए तो कोल्हापुर में भी प्रवचन करेंगे, कराड़ में भी करेंगे, इचलकरंजी में भी करेंगे, हुबली में भी करेंगे, और सब गांव में करते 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 बेंगलोर पहुंच जाएंगे। पर जहां जाएंगे संत की खासियत, दस लोग हो तो भी, हजार लोग हो तो भी प्रवचन जरूर करेंगे। न केवल प्रवचन करेंगे अपितु अपने प्रवचन में सारी बातें नहीं कहते थे, पर एक कहानी हमेशा वो सुनाया करते। और जब जब ये कहानी कहते तब तब साथ में जरूर कहते, ये जो मैं आपको कहानी कह रहा हूं ये हंड्रेड परसेंट सच है, ये हंड्रेड परसेंट सच है, ये हंड्रेड परसेंट सच है। संयोग की बात थी कि चलते चलते वो संत बेंगलोर में भी आ गए। वहां पर भी उनके प्रवचन हुए और उनके प्रवचन में वही हजारों लोग आने लगे। पर संत अपनी आदत से लाचार, क्या आदत? बाकी सारी बातें नहीं कहते, पर एक कहानी वो थी जो हमेशा वो जहां जाते अपने प्रवचन में रोज कहते। और इतना नहीं कि जहां जाते, अगर सात दिन प्रवचन है तो सातों दिन कहेंगे, अगर पंद्रह दिन प्रवचन है तो पंद्रह दिन कहेंगे, अगर एक महीने के प्रवचन है तो महीने भर में रोज कहेंगे, अगर पचपन दिन की प्रवचन माला है तब भी रोज वो कहानी कहेंगे। और जब वो कहानी कहते तब साथ में ये जरूर कहते, ये जो मैं कहानी कह रहा हूं ये बोलो तो क्या है? हंड्रेड परसेंट सच है। क्या है? कौन सी है? हंड्रेड परसेंट सच है। कहो तो वो कहानी मैं आपको सुनाऊं, क्योंकि वो कहानी हंड्रेड परसेंट सच है। संत कहते, एक बहुत बड़े संत थे। एक बार उस वयोवृद्ध संत ने एक बीड़ा उठाया, और बीड़ा ये उठाया कि नगरों में ये उपाश्रय थानकों में जाकर तो कई लोग प्रवचन देते हैं, भवनों में कई लोग प्रवचन देते हैं, मंदिरों में कई लोग प्रवचन देते हैं, मैं एक काम करूं, कच्ची बस्ती में जाऊं। कहां जाऊं? कच्ची बस्ती में, क्योंकि वहां पर कोई संत जाते नहीं। मैं एक काम करता हूं, कच्ची बस्ती में जाता हूं और वहां पर जो छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे हैं ना, उन बच्चों को जीवन का पाठ पढ़ाऊंगा।
समस्या ये थी, कच्ची बस्ती में जाओगे तो सही, पर बच्चों को इकट्ठा कैसे करोगे, बच्चों को बुलाओगे कैसे? संत ने रास्ता निकाला। उन्होंने एक थैला हाथ में उठाया, उसमें दस पंद्रह तरह के झुंझुनिए, पांच सात तरह के खिलौने, प्लास्टिक की छोटी छोटी कारें, पांच सात तरह की टॉफियां की डब्बियां, आठ दस तरह के बिस्किट के पैकेट, दो चार ड्रेस लेकर के जोड़ा भरा और संत पहुंच गए कच्ची बस्ती में और आवाज देने लगे, बच्चों आ जाओ, टॉफियां ले लो, खिलौने ले लो, बिस्किट ले लो। और इस तरह बच्चों को आवाज दे दे के बुलाने लगे। और जब कच्ची बस्ती में पता लगा कि खिलौना मिल रहा है, बिस्किट मिल रहा है और, और, और टॉफियां मिल रही है और कपड़े मिल रहे हैं, वो भी मुफ्त, तो बच्चे तो एक साथ में इकट्ठे हो गए। कच्ची बस्ती के सारे बच्चे इकट्ठे होकर पहुंच गए। महाराज सबसे पहले सबको टॉफियां बिस्किट देते, फिर कहते चलो सब लोग बैठ जाओ, और उनको एक घंटा अच्छे जीवन निर्माण की बातें बताने लगे। कहा जाते जाते मैं अगले रविवार को फिर आऊंगा, नेक्स्ट संडे फिर आऊंगा, और आते समय यही टॉफियां, यही बिस्किट, यही खिलौने, यही बर्तन और यही कपड़े लेकर आऊंगा। सब बच्चे तैयार हो जाना, राइट टाइम तीन बजे आऊंगा। इस बार तो महाराज को बच्चे इकट्ठे करने पड़े और अगली बार बच्चे ढाई बजे इकट्ठे हो गए। महाराज आने वाले हैं, टॉफी आने वाली है, बिस्किट आने वाले हैं, खिलौने आने वाले, कपड़े आएंगे, महाराज आने वाले हैं। और देखते देखते महाराज मोटी झोली लेकर पहुंच गए। फटाफट फटाफट सबको बांटा, बैठ जाओ, सब बच्चे बैठ गए। फिर एक घंटे का पाठ पढ़ाते। एक दिन कच्ची बस्ती के बच्चे एक जुआरी बच्चे को भी पकड़ कर ले आए, कहा चल, अरे बहुत बड़े महाराज आते हैं, टॉफियां, बिस्किट, कपड़े और, और, और खिलौने और कारें, प्लास्टिक की कारें, गाड़ियां, खूब सारी चीजें बांटते हैं, चल चल चल। जुआरी बच्चे को भी लेके आ गए। जुआरी बच्चा मैला कुचैला फटे पुराने कपड़े पहना हुआ आकर जब सब बच्चों के साथ बैठा तो संत ने इस बच्चे को देखा, फटे पुराने कपड़े, बिल्कुल मैला कुचैला। संत ने कहा ठहरो, दस मिनट के बाद सब बच्चों की क्लास लूंगा। उस बच्चे को उठाया, पास के एक झोंपड़े में लेके गए, पास की दुकान से साबुन ली, उसको नहला धुला कर तैयार किया और सामने वाली दुकान से साढ़े चार सौ रुपये में नई ड्रेस खरीद कर उस बच्चे को पहना दी। बच्चा बड़ा खुश हुआ। उसने भी एक घंटा संत से बातें सीखी। अगले रविवार को फिर संत पहुंचे और सारे बच्चे इकट्ठे हो गए, पर वो जुआरी बच्चा नहीं आया। संत ने कहा भाई मैंने जिस बच्चे को वो ड्रेस दिलाई वो बच्चा तो आया ही नहीं, पांच सौ रुपये की मैंने ड्रेस दिलाई, वो बच्चा कहां गया? बच्चे ने कहा महाराज आप तो भोले हो। क्या कहा? आप तो भोले हो। अरे वो बच्चा सामान्य बच्चा नहीं, वो तो जुआरी है, जुआरी। आपने इस दुकान से साढ़े चार सौ में ड्रेस खरीद कर दी, उसने इसी दुकानदार को साढ़े तीन सौ वापस भेज दी और रुपये जुए में हार गए।
इसी दुकानदार को। अच्छा लाओ उसको पकड़ के लाओ। बच्चे दौड़ के गए और वो आए नहीं जुआरी, मैंने अरे चल चल महाराज बुला रहे हैं, और पांच बच्चे कंधे पे उठा के उसको ले आए। लाया तो फिर वही पुराने कपड़े, नई ड्रेस तो बेच दी, वही मैला कुचला शरीर। संत ने फिर नहलाया, सामने वाली दुकान से साढ़े चार सौ में ड्रेस ली, वापस पहनाया। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, आठ बार, दस बार, तेरह बार साढ़े चार सौ में संत ड्रेस खरीदते और वो जुआरी बच्चा वापस साढ़े तीन सौ में उसी दुकानदार को बेचता और पैसे जुए में हार जाता। चौदहवीं बार, घटना को ध्यान से सुनिएगा। फिर वही बच्चे उस जुआरी बच्चे को पकड़कर लाए, संत अंदर लेकर गए, नहलाया धुलाया, नए कपड़े पहनाए। जुआरी बच्चे ने कहा महाराज ठहरो एक मिनट, बहुत हो गया, बहुत हो गया महाराज, बहुत हो गया। मैं आपको अब गलत फहमी में नहीं रखूंगा, अंधेरे में नहीं रखूंगा महाराज। आप मुझे हर बार नई ड्रेस पहनाते हैं और ये भी नहीं पूछते कि वो ड्रेस कहां गई, पर मैं आपको बता दूं, मैं जुआरी हूं, जुआरी, मैं कभी सुधरने वाला नहीं हूं। आपने मुझे अब तक तेरह ड्रेस दी, मैंने ली और इसी दुकानदार को बेची है, साढ़े तीन सौ में रुपये जुए में हार गया हूं महाराज। हाथ जोड़ता हूं, मेरी आत्मा नहीं मानती, मैं कितना भी गिरा हुआ जुआरी हूं पर मैं इतना बुरा नहीं हूं। एक संत को इतनी बार धोखा दूं, एक बार दिया, दो बार दिया, दस बार दिया, बारह बार, तेरह बार मैं आपको धोखा दे चुका हूं महाराज। मुझे मत दो ये कपड़े, क्योंकि मैं फिर इसी दुकानदार को बेचूंगा और रुपये जुए में हार जाऊंगा। संत ने कहा बालक तुम जो भी हो पर एक बात कान खोलकर सुन लो, किसी एक बच्चे को सुधारने के लिए चौदह ड्रेस क्या, अगर एक सौ चालीस ड्रेस में मुझे कुर्बान करनी पड़ेगी तो पर मैं लगाऊंगा, पर एक दिन तुम्हें सुधार कर जरूर रहूंगा। तू तो चौदह ड्रेस कहता है, मैं एक सौ चालीस ड्रेस भी लगा दूंगा, पर एक दिन तेरे को सुधार कर जरूर रहूंगा। कहते हैं संत के वचनों को सुनकर उस जुआरी बच्चे की आत्मा ऐसी हिल गई कि उस जुआरी बच्चे ने झट से निर्णय लेते हुए कहा, महाराज मैं अब यहां से नहीं जाऊंगा, मैं आपके साथ ही जाऊंगा। और वो जुआरी बच्चा, वो जुआरी बच्चा तेरह तेरह बार संत के द्वारा दी गई ड्रेस को बेचने वाला वो जुआरी बच्चा संत के साथ ही निकल गया और कहानी यहीं पर पूरी हो गई। कहानी पूरी हो गई, पर यह कहानी कहकर संत ये बात जरूर कहते, वो इतने बड़े संत एक ही कहानी बार बार कहे और ये कहानी जरूर कहते, ये कहानी हंड्रेड परसेंट सच है, ये कहानी हंड्रेड परसेंट सच है, ये कहानी हंड्रेड परसेंट सच है। और एक दिन जब वो बेंगलोर में ही अपनी कथा कर रहे थे तो अचानक जब उन्होंने ये कहानी सुनाकर कहा कि ये कहानी हंड्रेड परसेंट सच है, तो चार लोग खड़े हो गए चलते प्रवचन में और कहा महाराज ठहरिए, बहुत हो गया, हमने आपके मुंह से यह कहानी हजार बार सुन ली है, और न केवल सुन ली है, अपितु आप ये जरूर कहती हैं कि कहानी हंड्रेड परसेंट सच है। आज हम ये जानना चाहते हैं आप किस आधार पर कहती हैं कि ये कहानी हंड्रेड परसेंट सच है। संत ने कहा रहने दो, उन्होंने कहा नहीं आपको बताना पड़ेगा। संत ने कहा रहने दो। लोग एक साथ सब खड़े हो गए, कहा महाराज आज तो राज खोलना ही पड़ेगा, आप किस आधार पर कहते हो कि कहानी हंड्रेड परसेंट सच है? संत ने कहा अगर ऐसा है तो आज इस कहानी का राज खोल रहा हूं, और इस आधार पर मैं कहता हूं कि कहानी हंड्रेड परसेंट सच है, क्योंकि वो जुआरी बच्चा और कोई नहीं, मैं खुद हूं। मेरे भाई, जिंदगी का अगर आदमी इंजीनियर बन जाता है तो एक जुआरी बच्चा भी सुधर कर एक महान संत बन सकता है। जीवन के प्रति जब आदमी ईमानदार बन जाता है तो कोई डाकू अंगुली मार डाकू नहीं रहता, वो डाकू भी एक दिन संत बन जाता है। जीवन के प्रति जब आदमी ईमानदार हो जाता है तो अर्जुन माली हिंसक नहीं रहता, वो भगवान महावीर का शिष्य बन जाता है। जब इंसान कोई भी जीवन के प्रति ईमानदार बन जाता है तो कोई मूर्ख कालिदास जीवन भर मूर्ख कालिदास नहीं रहता, वो पंडित कालिदास बन जाता है। और जब आदमी अपने जीवन के प्रति ईमानदार बन जाता है तो कामासक्त तुलसीदास अपनी प्रेमिका के प्रेम में पागल बने कामासक्त तुलसीदास जब जीवन के प्रति ईमानदार बन जाए तो रामासक्त बनकर महान रामचरितमानस के रचयिता तुलसीदास गोस्वामी बन जाते हैं। आदमी खुद को सुधारने की जवाबदारी, अपने अपने कलपुर्जों को ठीक करने की जवाबदारी, अपनी अपनी मशीनरी को ठीक करने की जवाबदारी हमारी अपनी है। मानकर चलिएगा, इस जिंदगी को सुधारा जा सकता है, इस जिंदगी को स्वर्ग बनाया जा सकता है, इस जिंदगी की मिट्टी में से मंगल कलश का निर्माण किया जा सकता है, और इस जिंदगी के अनगढ़ पत्थर में से कोई बाहुबली की प्रतिमा को साकार किया जा सकता है। आदमी अगर लग जाए सुधारने के लिए तो मिट्टी बढ़ते बढ़ते मंगल कलश बन जाती है। पत्थर मेरे भाई याद रखना, दुनिया में कोई किसी को सुधार नहीं सकता। आदमी तभी सुधर सकता है जब वो खुद निर्णय करता है कि मुझे सुधरना है। आज तक किसी पत्थर में मूर्ति डाली नहीं गई, समझ लीजिएगा, आज तक किसी पत्थर में कोई मूर्ति डाली नहीं गई। कोई भी मूर्तिकार किसी पत्थर में मूर्ति डालता नहीं है, वो तो केवल पत्थर को डिस्कवर करता है, मूर्ति को डिस्कवर करता है। आजू बाजू में जो फालतू पत्थर है उसको हटाता है, तो उसी पत्थर में से मूर्ति, बोलो बोलो क्या होती है, क्या होती है? एक ले हाथ में पत्थर ले, क्या हम में ये औकात है कि हम पत्थर में मूर्ति डालें? पत्थर में मूर्ति को डाला नहीं जाता, पत्थर में से मूर्ति को उभारा जाता है।
पत्थर में मूर्ति डाली नहीं जाती, डिस्कवर किया जाता है। हर कोई व्यक्ति अपने आप को चैलेंज दे, मैं मिट्टी हूं, क्या मैं मंगल कलश बन सकता हूं? मैं अनगढ़ चौराहे का वो पत्थर हूं जो पांवों की ठोकरें खाता हुआ फिरता है, क्या मैं अपने पत्थर को छैनी और हथेड़े उठाकर किसी सदगुरु के पास जाकर गुरु का सामीप्य पाकर, एक इंजीनियर मशीनों का निर्माण करता है और एक गुरु किसी इंसान का निर्माण करता है। इसीलिए तो गुरु हमारी शंका को दूर करता है, इसलिए शंकर होता है। गुरु हमारे भ्रम को दूर करता है, इसलिए ब्रह्मा होता है। गुरु हमारे विष को मिटाता है, इसलिए विष्णु होता है। गुरु हमारे मोह को कम करता है, इसलिए मोहन होता है। गुरु हमें महान बनाता है, इसलिए महावीर होता है। गुरु हमारे लोहे को सोना बनाता है, इसलिए गुरु पारस होता है। अरे गुरु तो वो है जो हमारे गुरूर को कम करता है, इसलिए वो जीवन का गुरु होता है। हमारे भीतर के गुरूर को जो दूर कर दे वही तो हमारे जीवन का गुरु होता है। गुरु और कुछ नहीं, एक इंजीनियर बनकर आए हैं हम। हम जो आपकी जिंदगी में आए हैं ना, एक इंजीनियर बनकर आए हैं। नई मशीनें भी बनाएंगे और कुछ मशीनों के कलपुर्जे क्या हो गए, ढीले हो गए हैं। कोई गुटखा खाने लग गया है, कलपुर्जा ढीला हो गया, मशीन खराब हो गई उसकी। कोई शराब पीने लग गया है, मशीन खराब हो गई उसकी। कोई व्यक्ति उल्टे सीधे काम करने लग गया है, सिगरेट पीने लग गया है, जर्दा तंबाकू खाने लग गया है, मशीनरी खराब हो गई उसकी। ये इंजीनियर आए हैं, मशीनों को बनाएंगे भी, मशीनों का नवीनीकरण भी करेंगे। और अगर मशीनों में कुछ गड़बड़ हो गई है तो क्या होगा, क्या होगा? हुँ? मेरे भाई याद रखना, जब हम मशीन को तंदुरुस्त करते हैं ना, तो मशीन कमजोर नहीं होती और ताकतवर होती है। अभी तीन दिन पहले जिस महानुभाव ने हमारे पास आकर शराब छोड़ी थी, वो महानुभाव यहां है क्या? हिम्मत हो तो खड़े हो जाओ। जिन्होंने तीन दिन पहले हमारे पास आकर शराब छोड़ी थी, अगर है तो खड़े हो जाओ। हैं हिम्मत वाले? नहीं आए हैं, कोई बात नहीं। अभी दो दिन पहले जिसने गुटखा छोड़ा था वो महानुभाव है यहाँ? हम्म, आगे आइए, माइक लीजिए तो आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। आप कितने साल से गुटखा खा रहे थे?
साल भर से।
साल भर से खा रहे थे। एक बार अपना मुंह खोलिए तो आप अपने दांतों को देख रहे हैं, आपके दांत कैसे हो गए हैं बताओ, कैसे हो गए?
काले हो गए।
काले हो गए। मैं बताऊं, नगर पालिका की डब्ल्यूसी होती है ना, वैसे हो गए। जो लोग गुटखे खाते हैं उनके दांत नगर पालिका के सड़ी हुई डब्ल्यूसी की तरह हो जाते हैं। आपको छोड़े हुए कितने घंटे हुए हैं?
अड़तालीस घंटे हो गए।
अड़तालीस घंटे हो गए हैं। आपको क्या लग रहा है, जब आप खा रहे थे तो आपको ज्यादा अंदर में अच्छा महसूस हो रहा था या नहीं खा रहे हैं तो अच्छा? हाँ, खाने में स्वाद तो अच्छा रहा था, पर जब आप अपने आप को देखते हैं तो आपको क्या लगता है, आज आप अपने आप को बड़ा पा रहे हैं कि छोटा पा रहे हैं?
बड़ा पा रहे।
बड़ा पा रहा हूं। आपकी धर्मपत्नी कौन है? यहां है? कौन है इनकी धर्मपत्नी?
हाँ, बहुत सुंदर। हाथ खड़ा करके बताइए, आपके पति ने गुटखा छोड़ा, आपको क्या लग रहा है, ऐसा करके उन्होंने आपको खुशियां दी या खुशी कम की? हैं? आवाज आई सब तक? एक महिला की आवाज है। अरे मेरे भाई, मिस्टर अंबानी ने अपनी पत्नी के जन्मदिन पर ढाई सौ करोड़ का विमान दिया था। कितना? बहन खड़े रहो अभी तक। मिस्टर अंबानी ने अपनी धर्म पत्नी के जन्मदिन पर ढाई सौ करोड़ का विमान दिया था। मैं आपको एक बात पूछ रहा हूं, अगर आपके पति आपको दस लाख का हीरे का सेट देते तो आपको ज्यादा खुशी होती, या इन्होंने Chandraprabhji से गुटखा छोड़ा तो ज्यादा खुशी हुई? थोड़ा और जोर से, और जोर से। आवाज आई सब तक? आई आवाज? तो जिसके भी हाथ एक बार ताली जरूर बजा लो इस बात के लिए कि एक महिला तब ज्यादा गौरव अनुभव करती है जब उसके पति अपने जीवन से एक बुराई का त्याग करते हैं। हमने कुछ नहीं किया, मशीन तो आपकी खुद की थी, महाराज जी ने केवल आपके मशीन का एक कलपुर्जा जो ढीला पड़ गया था उसको ठीक कर दिया। जीवन की मशीन आराम से चलेगी। अपने आप पर गौरव कीजिएगा कि किसी को चातुर्मास का परिणाम मिला कि नहीं मिला, पर मुझे मिला क्योंकि मेरा जीवन रूपांतरित हो गया। आपका मन नहीं कर रहा है माइक को बगल में डाल के ताली बजाओ? हाँ बजाओ, देखिए, हाँ बजाओ, इतनी धीमे। हमने जिंदगी में कोई हजार मंदिर नहीं बनाए। हमने जिंदगी में, हम इंजीनियर बन के क्यों आते हैं समाज के बीच? क्योंकि हमने जिंदगी में हजार मंदिर नहीं बनाए, हमने जिंदगी में सौ उपदान नहीं कराए, हमने जिंदगी में दो सौ पदयात्रा संघ नहीं निकाले, पर हमने जिंदगी में कुछ ऐसे काम किए हैं जिससे हम समाज के बीच जाते हैं और समाज को रोशनी देते हैं। हाँ, हमने जिंदगी में लाखों लाख टूटे हुए परिवारों को जोड़ने का काम किया है, इंजीनियर बनकर जोड़ने का काम किया है। दो परिवार जो टूट चुके थे उनके बीच में पुल बनाया है। हमने अपनी जिंदगी में एक लाख से ज्यादा लोगों को मांसाहार का त्याग कराया है। हमने अपनी जिंदगी में पच्चीस लाख से ज्यादा लोगों को निर्व्यसनी जीवन जीने का मार्ग दिया है। हम इंजीनियर बनते हैं। आओ, जिंदगी बांस है, सब बोलो जिंदगी बांस है, चाहो तो शमशान में जलाने में काम ले लो। जिंदगी एक बांस है, चाहो तो शमशान में जलाने में काम ले लो और चाहो तो लड़ने लड़ाने में काम ले लो, पर तुम्हारे पास एक रास्ता और है। लड़ने लड़ाने में काम भले ही ले लेना और मरने मारने में बांस का भले ही काम कर लेना, शमशान में जलाने में भले ही उपयोग कर लेना, पर एक बात याद रखना, बांस में एक और संभावना है, बांस में एक और संभावना है, बांस में एक और संभावना है। और इस जिंदगी के बांस के इंजीनियर आप बनिए और बांस को बांस मत रहने दीजिए, अपने बांस को बांसुरी बनाने का आनंद ले लीजिए।
इस जिंदगी के बांस को अब हम बांस नहीं रहने देंगे, इस जिंदगी के बांस को भी हम बांसुरी के रूप में ढालने की कोशिश करेंगे। और अगर कोई भी आदमी अपने जीवन का इंजीनियर बनना चाहता है तो जैसे कोई भी एक पेड़, आओ अपनी आंखों के सामने एक पेड़ को लीजिए, जरा बताइए पेड़ कौन सी दिशा में ज्यादा जाता है? उत्तर की ओर, दक्षिण की ओर, पूर्व की ओर कि पश्चिम की तरफ? ज्यादा कौन सी दिशा में फैलता है? दिमाग में लो, पेड़ को सामने लाओ, एक पौधे को सामने लाओ, एक छोटे पेड़ को सामने लाओ, अब देखो वो कौन सी दिशा में ज्यादा जा रहा है। बोलो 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 बोलो। चारों दिशाओं में। जिंदगी हमारी ऐसी है, किसी एक दिशा में चलने से जीवन का निर्माण नहीं होता। हम भी चाहते तो यहां पर आते ही आप लोगों को वही त्याग तपस्या की बातें कर लेते। मेरे भाई, समाज में तपस्या बाद में होनी चाहिए, समस्याओं का निपटारा पहले होना चाहिए। तपस्या ऐसी हो जो हमारी समस्याओं का समाधान कर दे। अरे सास और बहू दोनों में बोलचाल बंद है और कहते हैं सावण सावण एकासना कर रहे हैं, एकासने को पहले छोड़ो, पहले बोलचाल को शुरू करो तो एकासने का परिणाम आएगा, नहीं तो एकासने का परिणाम भी नहीं मिल पाएगा। मरम्मत कर लो, अपनी अपनी मरम्मत कर लो। हम चाहते तो आते ही आप लोगों को पहले ध्यान ही कराते, आते ही एकासना ही कराते, आते ही तेला ही कराते। तेला बाद में करेंगे, झमेला पहले मिटाएंगे। क्या करेंगे? तेला, तेला बाद में करेंगे। आपसी मनमुटाव के जो झमेले हमने जिंदगी में बना रखे हैं उन झमेलों का निपटारा पहले करेंगे। इसलिए हमने एक व्यवस्थित प्रवचन वाला दिया है। इस प्रवचन वालों को तैयार करने में हमें सात दिन लगे, आपको पता है किस तरह से एक व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास को जाहिर करते हुए किस तरह अध्यात्म के चरम शिखर पर ले आए, कैसे वो परिवार में जिए, कैसे वो संसार में रहे, कैसे वो अपनी निजी जिंदगी जिए, कैसे वो अपने घर गृहस्थी की जिंदगी जिए, कैसे वो स्वस्थ जीवन का मालिक बने, कैसे परिवार में प्रेम स्थापित करे, कैसे सफल व्यक्तित्व का मालिक बने, कैसे शिक्षा को हासिल करे, और उसके बाद धर्म अध्यात्म समाज में अपन लोग उतरेंगे। और अपनी जिंदगी के इंजीनियर बनते हुए पहली शुरुआत करते हैं, हम अपनी जीवन शैली को परफेक्ट करते हैं। देखो, याद करो मैं कब सोता हूं, कब जगता हूं। याद करो मैं जगने के बाद क्या करता हूं, कितना प्रेम लुटाता हूं, कितना हाका हुका करता हूं। याद करो मैं बाहर निकलने के बाद कितने शांति की जीता हूं या कितना तनाव में जीता हूं। याद करो जिस पत्नी के साथ मैंने सात फेरे खाकर अपने घर पर बैंड बाजे के साथ लेकर आया, आज मैं उसके साथ मिठास में जी रहा हूं या खटास में जी रहा हूं। याद करो जो सासू मां हमें बहुत भावनापूर्वक अपने घर में लेकर आई, आज हम उसके सम्मान में जीते हैं या अपमान में जीते हैं। याद करो जिस बहू को हम बैंड बजा कर लेकर आए थे, आज हम कहीं उसी का बैंड तो नहीं बजा रहे हैं। याद करो, हर कोई व्यक्ति अपनी जीवन शैली को अगर ठीक करना चाहता है तो एक एक बिंदु से हर इंसान को गुजरना पड़ेगा कि मैं अपनी जीवन शैली को किस तरह से ठीक कर सकता हूं।
पहला काम कीजिए, जब हम पहली बात उठा रहे हैं जीवन शैली को ठीक करने के लिए, जीवन शैली को ठीक करने के लिए पहला काम कीजिए, सुबह जल्दी जगने की आदत डालिए। बोल लो तो सब लोग, पहला काम सुबह जल्दी जगने की आदत डालिए। जो लोग समय पर सो जाते हैं और सुबह जल्दी समय पर उठ जाते हैं, वे स्वस्थ भी रहते हैं, वे धनवान भी रहते हैं और वे हमेशा जिंदगी को प्रेम और मिठास से भी जिया करते हैं। अपने बच्चों में आदत डालो। ये जो कभी-कभी हो जाता ना, रविवार आता है, संडे क्या आता है, हम सब घर के लोग ठंडे पड़ जाते हैं। अरे मेरे भाइयों बहनों, ये तो मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, ये जो स्कूलों के मालिक लोग और निर्माता लोग और सरकारी स्कूलों के लोग जो बैठे हैं ना, उन सब लोगों को धन्यवाद देना चाहूँगा कि हमारे देश में सुबह सात बजे स्कूलें शुरू हो जाती है। कल्पना करो अगर ये स्कूलें बारह बजे तक चलती रहे कि बारह बजे सब बच्चों की स्कूल शुरू होगी, तो आधा देश नौ बजे तक बिस्तर में ही पड़ा रह जाएगा। अभी मेरे पास अमेरिका से एक परिवार आया, भारतीय परिवार जो वहां रहते हैं। तो उन्होंने एक मोटा फर्क बताया कि सब वहां के लोगों में और हम में क्या फर्क है। तो उन्होंने कहा कि घर में जाकर देखने की जरूरत नहीं कि इसमें इंडियन रहते हैं या विदेशी रहते हैं। मैंने कहा मतलब कि सब बाहर में ही पता लग जाता है इस घर में भारतीय लोग हैं कि इंडियन लोग हैं, विदेशी लोग हैं, क्या है पता लग जाता है। मैंने कहा कैसे? कि साहब अगर किसी के घर में सुबह चार बजे लाइटें जल रही है, समझ लो उसमें अमेरिकन लोग रहते हैं, और किसी के घर में छह बजे तक भी अंधेरा है तो अमेरिकन समझ जाते हैं इसमें इंडियन लोग रहते हैं। अमेरिका के लोग सुबह चार बजे उठते हैं और उठते ही काम में गतिशील होकर वर्क करने लग जाते हैं, ईश्वर को याद करने लग जाते हैं, गॉड की प्रार्थना करने लग जाते हैं, मॉर्निंग वॉक करने लग जाते हैं, योगासन करने लग जाते हैं। एक हम लोग हैं यहां पर जो बारह बारह एक एक बजे तक तो खाने पीने में ही तुले रहते हैं। मुझे भी बताया गया जब मैं वीवीपुरम में रुका हुआ था ना, कहा इसके पास में ही एक गली है, उसका नाम ही है खाऊ, खाऊ गली। क्या नाम है? क्या नाम है? खाऊ गली, यही नाम बराबर। अरे वाह, मुझे बराबर याद रह गया, एक बार ही सुना। तो उसका नाम ही यही है खाऊ गली। मतलब वहां पर जब चाहो रात को ग्यारह बजे भी मिलता है ना खाने को, हैं? आदमी क्या गजब का है, रात को एक बजे तक खाते खाते सोता है और सुबह आंख खुलते ही कहता है चाय। आदमी है या खाऊ पी रहे मुझे खुद को नहीं पता।
सुबह सुबह पहला काम कीजिए, सुबह जल्दी जगने की आदत डालिए। अपने बच्चों को समझाइए कि बेटा अगर देर रात तक पढ़ाइयां करोगे तो आगे पाठ और पीछे सपाट होता रहेगा। क्या होगा? आगे पाठ और पीछे सपाट, यानी आगे आगे बढ़ते जाओगे, पीछे की बातें भूलते जाओगे। इसलिए जो लोग रात रात भर जगकर पढ़ाइयां करते हैं ना, अगर उनमें से किसी को अभी खड़ा करके पूछ लो, अरे भैया अ ब स द बोलो तो हिंदी की बारह खड़ी बोलो, उनमें से नब्बे लोग तो भूल ही गए, क्योंकि आगे पाठ होता रहा, पीछे सपाट होता रहा। मेरे भाई सुबह जल्दी जगोगे ना, ताजगी रहेगी, उमंग रहेगी, ऊर्जा रहेगी। दिन भर की घिसी पिटी मशीन है, अब रात को आप किताब लेकर बैठ रहे हैं, अब वो दिन भर की घिसी पिटी दिमाग की मशीन क्या बात को पकड़ पाएगी। रात भर विश्राम मिला, सुबह उठकर बच्चों को आदत डालो, सुबह जल्दी जगो, उन्हें प्रेरणा दो कि जो लोग अपनी जिंदगी में उगता हुआ सूरज देखते हैं वे हमेशा खिलता हुआ भाग्य देखते हैं, और जो लोग डूबता हुआ सूरज देखते हैं वे केवल डूबता हुआ ही भाग्य देखा करते हैं। किस्मत का धनी बनने के लिए अपने बच्चों को प्रेरणा दीजिए, सुबह जल्दी जगो। सुबह जल्दी जगने की आदत घर में डालने की कोशिश कीजिए। खुद को ठीक कर लो, देख लो आप लोग रविवार को, ये तो अभी प्रवचन माला चल रही है, मुझे एक महानुभाव ने कल ही कहा था, साहब आपके प्रवचन ने और कोई काम किया कि नहीं किया, पर एक काम जरूर किया। मैंने कहा क्या किया? कि जो लोग देर तक सोए रहते तो उनको जल्दी जगने की आदत डाल दी। अरे चलना है चलना है, जल्दी उठो जल्दी उठो जल्दी उठो, रवाना होना है। मेरे भाई संडे हो या मंडे, कभी न रहो बिस्तर में ठंडे, अगर रह गए ठंडे तो जिंदगी में पड़ेंगे। मैंने नहीं बोला, पर मैं आपको इतना जरूर बता देना चाहता हूं, घर में पहला संस्कार, जीवन के इंजीनियर बनने के लिए, अपनी मशीनों को ठीक करने के लिए पहला काम कीजिए, और वो है घर में पहला संस्कार ये डालिए, मैं क्या करूंगा, सुबह है जल्दी जगने की आदत डाल लो। और अगर सुबह जल्दी जगने की आदत डाली, सुबह उठते ही पहला काम कीजिए, थोड़ा सा मुस्कुरा लीजिए। अपन लोग कैसे उठते हैं सुबह बताओ? अब बराबर मुझे भी याद नहीं है, मेरी गलती हो तो आप ठीक करना। ऐसे, अरे यार मम्मी आप यार संडे को भी सोने नहीं देते हो। पहले जमाने में सुबह जब लड़की को जगाया जाता छह बजे, तो देख कर कहती राम राम सुबह हो गई। और अब अगर जगाओ तो लड़की कहती है हाय राम सुबह हो गई। पहले सुबह का आनंद उठाया जाता था। और मैं आपको बताऊं, आप एक प्रयोग करके देखना, एक दिन सुबह साढ़े पांच बजे उठिएगा और एक दिन सुबह साढ़े आठ बजे उठिएगा, फर्क क्या रहेगा?
अगर आप साढ़े पांच बजे उठे हैं ना, तो आप दिन भर ऊर्जा से भरे हुए रहेंगे, उल्लास से भरे हुए रहेंगे, आपको लगेगा जैसे हवा में उड़ रहे हैं। अब आप सोचो, जो संत आपके सामने बोल रहा है ना, मैं तीस-तीस किलोमीटर आराम से पैदल चल सकता हूं। और अगर प्रवचन देना हो ना, ये तो समय की पाबंदी है, साढ़े दस बजे की, मुझे अगर ढाई बजे तक बोलना हो तो आराम से बोल सकता हूं। और जानकर आश्चर्य होगा, चौबीस घंटे में एक बार केवल भोजन करता हूं। पर सुबह ये जो जल्दी जगने की आदत होती है ना, ये जल्दी जगने की आदत आदमी को ऊर्जा से भरी रखती है, शक्तिमान बनाए रखती है, उल्लास भरा रहता है, ऐसा लगता है हवा में उड़ रहे हैं, उमंग से भरे हुए हैं। और जो लोग आलसी टट्टू की तरह नौ बजे उठते हैं और बाहर निकलते ही तेज उल्लास में आते हैं, पहले तो क्या करेंगे पता ही हूं, अरे यार, अरे यार, क्यों जी होता है ना, होता है ना, क्योंकि आंखों में यकायक तेज रोशनी आएगी, आदमी सहन नहीं कर पाएगा और आंखें चकाचौंध हो जाएगी। पहला काम कीजिए, सुबह जल्दी जगने की आदत डालिए। और दूसरा, जैसे ही जगे भगवान को प्रणाम बाद में कीजिएगा, नवकार मंत्र का जाप बाद में कीजिएगा, हिंदू है तो गायत्री मंत्र का बाद जात में कीजिएगा, माता पिता को प्रणाम भी दो मिनट बाद में कीजिएगा। पहला काम कीजिएगा, अपनी मुख मुद्रा को ठीक कर लीजिएगा। और मुख मुद्रा को ठीक करने के लिए पहला काम कीजिएगा, आंख खुलते ही आधा मिनट तक मुस्कुरा लीजिएगा। क्या कीजिएगा? आधा मिनट तक क्या कीजिएगा? क्या कीजिएगा? मुस्कुरा लीजिएगा। अगर आप आधा मिनट सुबह सुबह मुस्कुरा लेंगे, आप पाएंगे पुराने जमाने में चाबी की घड़ी होती थी। किसी के पास है वो चाबी वाली घड़ी? है किसी के पास? देखो हाथ में पहनी हो क्या चाबी वाली घड़ी? पहले होती थी ना, चाबी भरते थे घड़ी। किसने पहनी हुई है? हाथ खड़ा करो कि कभी मैंने जिंदगी में चाबी वाली घड़ी पहनी थी। हैं? बड़े बुजुर्गों ने सबने पहनी है। अगर आप लोगों ने चाबी वाली घड़ी पहनी है तो याद करो, चाबी वाली घड़ी कितनी देर तक चाबी भरते थे? चौबीस घंटा उसमें चाबी भरते थे क्या? बताओ, चौबीस घंटा? चौबीस घंटे में एक मिनट, चौबीस घंटे में एक मिनट चाबी भरते, घड़ी चौबीस घंटे चलती। सुबह उठकर एक मिनट मुस्कुराना जिंदगी की घड़ी में चाबी भरना है, जो चौबीस घंटा में मुस्कान से भरी रहती। सुबह उठकर एक मिनट मुस्कुराना जिंदगी की घड़ी में चाबी भरी। इसलिए हमेशा जब भी जगो ना, जगने के बाद कभी बिस्तर पर मत पड़े रहो। देखो अब मैं सीधी सपाट बातें कर रहा हूं। जगने के बाद बच्चों में आदत डालो, बिस्तर पर मत पड़े रहो। तकिया सोने के लिए होता है, आंख खुलने के बाद तकिया सिर के नीचे न रहे, जगते ही खड़े हो जाओ, चादर को इकट्ठा किया, बिस्तर से नीचे आ जाओ। जगने के बाद मुर्दे मन से दिन की शुरुआत मत कीजिए।
मुर्दे मन से दिन की शुरुआत मत कीजिए, दिन की शुरुआत उमंग भरे मन से कीजिए, क्योंकि जैसी आप दिन की शुरुआत करेंगे पूरा दिन भी आपका वैसा ही जाएगा। जैसी आप दिन की शुरुआत करेंगे, अगर आपने उल्लसित मन से, उमंग से, कई लोग पूछे बाप जी पता नहीं आज कह रहो मुंह देखियो पूरा दिन बेकार गयो। हम्म? हमारे यहाँ पता नहीं लोग इन बातों में इतना क्यों विश्वास करते हैं। लाल बत्ती सामने आए आदमी रुकेगा कि नहीं रुकेगा, पर बिल्ली आ जाए तो तुरंत रुक जाएगा, है ना। लाल बत्ती में चाहेगा निकल जाऊं, पर बिल्ली आ जाएगी ठिठक जाएगा। आदमी सोचता है पता नहीं आज सुबह सुबह कह रो मुंह देखियो, कह रो को नहीं देखियो, खुदरो लटकियो मुंह कांच में देखियो बस, और कह रो देखियो बता, लटका हुआ मुंह <laughs> मम्मी सोने दो ना। बाथरूम में जाएंगे तो डब्ल्यूसी पर बैठे बैठे झपकियां मारते रहेंगे। उजास लाओ जिंदगी में, उमंग लाओ जिंदगी में, आनंद लाओ जिंदगी में और मिठास घोलो जिंदगी में। तो पहला काम सुबह आंख खुलते ही आधा मिनट तक क्या करेंगे, चलिए अपने एक काम करते हैं। समझो अभी अभी अपनी आंख खुली है, आंख खुली है, अब एक मिनट की मुस्कान लेनी है। कौन कितना मुस्कुरा सकता है अपन देखते हैं। एक मिनट तक, कल सुबह से जारी करना और आज शुरू करना है अभी से, एक मिनट तक देखो कौन कितना मुस्कुरा सकता है। हम भारत के लोग बड़े कब्जी वाले होते हैं, एक ही बात के लिए सौ बार रो सकते हैं, पर सौ बात के लिए भी एक बार मुस्कुराना नहीं जानते हैं। एक ही बात को बार बार सुनाकर हम सौ बार रोना जानते हैं, पर सौ बात को याद करके हम एक बार मुस्कुराना नहीं जानते हैं। यहां पर लोगों को जब तक कोई, कोई बहुत जोर का धक्का ना लगे, कि जैसे वो कायम चूर्ण का धक्का न लगे तो आदमी सुबह हो नहीं पाता, ऐसे कोई अंदर से धक्का न लगे ऊपर से, तब तक आदमी मुस्कुरा नहीं पाता। किसी को बोलो स्माइल प्लीज, हम्म, हम्म, हमारी तो जिंदगी की सबसे खासियत यही है, हम जहां जाते हैं ना और कुछ बांटे या न बांटे, हम जब इस शहर से रवाना होंगे, अब तक तो ये शहर फूलों का नगर कहलाता रहा, पर हम जब 120 दिन के बाद इस शहर से वापस रवाना होंगे, मैं दावा करता हूं ये शहर हंसता खिलता मुस्कुराता हुआ एक गुलाब का फूल बन जाएगा। हर आदमी हंसता खिलता मुस्कुराता हुआ गुलाब का फूल बन जाएगा। मेरे पास एक बार भगवान जी आए और आकर कहा भाई ललितप्रभ, मैंने कहा बोलो बाप जी। आधी नींद आधा जगा हुआ था, बराबर याद नहीं है मैं नींद में था कि जगा हुआ हूं, और भगवान ने आके कहा ललितप्रभ खड़ा हो, मैं खड़ा हुआ। बेटा चल नरक में चलना है। मैंने कहा हुक्म बाप जी को ही करना। वहां पर तेरी सात दिन की प्रवचन माला रखी है। कहां पर, कहां पर, कहां पर? नरक में।
मैं घबराया, मैंने कहा यार बेंगलोर में तो प्रवचन माला दी अब तक, और पूना में दी और इंदौर में दी और चेन्नई में, कलकत्ता, दिल्ली, मद्रास में दी, ये नरक। मैं क्यों बाप जी मैं चालू ला, पण बाकी महाराज कट गया, नहीं थने ले जाऊं। अब मैं क्यों मारो नंबर आयो, बहुत सारे संत हैं, मुझसे अच्छे अच्छे प्रवचन देने वाले संत बड़े बड़े बैठे हैं, अरे करोड़ों के पंडाल बांध बांध कर प्रवचन देने वाले बैठे हैं, अरे हवाई जहाजों में प्रवचन मालाएं चल रही है, पानी के जहाजों में कथाएं चल रही है, विदेशों में जाकर लोग कथाएं करें, उनका नंबर लो ना, मुझे कहां ले रहे हो? नहीं। अरे मैंने कहा बाप जी नहीं का कोई कारण तो होगा ना। नहीं मुझे तुझे ही ले जाना है। मैंने कहा क्यों? कि मैं सबके पास जाके आ गया, कोई चलने को तैयार नहीं, पर तू मुझे थोड़ा भला आदमी लगता है, तू चल। मैंने कहा बाप जी मैं भला भी हूं और थोड़ा भोला भी हूं। उठा, वो तो सच्ची में ले जाने को तैयार हो गए। मैं गेट तक गया, मैं घबराया, मैंने कहा ये तो गए, मतलब नरक में जाना तय हो गया। जिंदगी भर भगवान का भजन किया, मुनि का जीवन लिया और जाना पड़ रहा है नरक में। गेट तक गया तो मैंने बुद्धि लगाई, मैंने भगवान जी से कहा, मैंने कहा भगवान जी आप मुझे ले जा रहे हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर प्रॉब्लम आपके खड़ी हो जाएगी, आप सोच लेना। तो मुझे भगवान ने कहा तू मुझे धमकी देता है, हैं? धमकी देता है? मैंने कहा बाप जी धमकी नहीं देता हूं, जीवन का यथार्थ बोल रहा हूं। कहा बोल क्या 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 प्रॉब्लम होगी, मुझे क्या प्रॉब्लम होगी, हैं? भाव खाता है चलने में, हैं? हैं? क्यों मना कर रहा है, चल। मैं और आगे आया, मैं कहा बाबू जी छोड़ दो, मैंने नरक में मेरे प्रवचन मत कराओ, आपको बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। नहीं, ठेठ रोड तक ले आए कि चल शुरू, और मुझे उठाने वाले थे ऊपर ले जाने के लिए। मैंने कहा भगवान जी फिर से कह रहा हूं, आपके लिए बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी अगर आपने मेरे नरक में प्रवचन माला करा दी तो। भगवान ने कहा बोल क्या प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी? मैंने कहा भगवान जी अगर सात दिन तक हमने नरक में प्रवचन दे दिए, प्रॉब्लम आपकी एक खड़ी हो जाएगी, आपकी नरक गति खत्म, स्वर्ग खत्म होकर स्वर्ग गति बन जाएगी, नरक गति बंद होकर स्वर्ग गति बन जाएगी। एक हंसता खिलता मुस्कुराता इंसान अगर नरक में जाएगा तो उसे स्वर्ग बना देगा, और मुंह लटकाया हुआ इंसान अगर स्वर्ग में जाएगा तो उसको भी। और इसलिए हम तो कहा करते ना, जेब में भले न हो मोबाइल, सब बोल लो, जेब में भले न हो मोबाइल, पर चेहरे पर जरूर रखिए। इतनी धीमे चेहरे पर जरूर रखिए स्माइल, हमेशा हंसते। एक बार क्या हुआ, बेंगलोर का एक जोड़ा पति पत्नी नई नई शादी की थी, आगरा घूमने गए। आगरा में स्टेशन के बाहर आई थे, और आपको अगर आप में से कौन कौन गया हुआ आगरा, ताजमहल किस किस ने देखा है? इतने से लोगों ने ताजमहल देखा है। बेंगलोर वाले बाहर आते नहीं, बाहर वाले बेंगलोर में आते हैं क्या?
अब वो गया आगरा में स्टेशन के बाहर आया, तो आप में से कोई गया हो तो उसको याद, कौन गया? हाथ खड़ा करो दोबारा। आगरा आप लोग गए हैं ना, आप गए हैं तो आपको याद होगा वहां पर रोड पर रिक्शे बहुत चलते हैं, है ना। आदमी आगे बैठ के चलाता है, दो लोग पीछे बैठते हैं, उसको रिक्शा ही कहते हैं ना। तो रिक्शे खूब चलते हैं। हमने तो आगरा में चातुर्मास किया हुआ है, तो रिक्शे बहुत चलते हैं। तो वो पति पत्नी बाहर आए, नई नई शादीशुदा थे, बाहर आए, रिक्शे वाले से कहा भाई हमें ताजमहल चलना है, क्या किराया लोगे? उसने कहा फर्स्ट क्लास का पंद्रह रुपया, सेकंड क्लास का दस रुपया और थर्ड क्लास का पांच रुपया। दोबारा समझ लो, रिक्शा एक ही सीट पीछे और एक ही सीट आगे चलाने वाले की, पीछे एक सीट जिसपे दो लोग बैठ सके, आगे एक सीट जिसपे चलाने वाला बैठे। और बेटा नाटक क्या कर रहा है, फर्स्ट क्लास का बोलो पंद्रह रुपया, सेकंड क्लास का दस रुपया और थर्ड क्लास का पांच रुपया। उसके माथे में खा जाए या ये रिक्शे में, हाँ ट्रेन में तो होता है first class second class third class, अच्छा फ्लाइट में भी हो सकता, अच्छा बस में भी हो सकता है, पर ये रिक्शे में first class second class third class कहां से? तो उसने कहा पहले एक बात बताओ, तुम रेट तो बता रहे, उसकी फैसिलिटी क्या क्या है? उसने कहा फैसिलिटी अलग अलग फर्क है। अगर तुम फर्स्ट क्लास का पंद्रह रुपया दोगे, पहले मैं रिक्शे पर रुमाल से सीट को साफ करूंगा, तुम दोनों को सम्मानपूर्वक बैठाऊंगा, और जो सबसे अच्छे वाला रास्ता है बिना खड्डे वाला, बिल्कुल वहां से लेते हुए तुम्हें ताजमहल में लेकर आकर सम्मानपूर्वक उतार दूंगा। तो कहा सेकंड क्लास में क्या उसका दस रुपया है, सीट वीट पे रुमाल नहीं लगेगा, उठो और बैठ जाओ, और जो गलियों वाला रास्ता है ना, गलियों वाला जो ईंटों वाला रास्ता है, ले जाऊंगा और ताजमहल के आगे ले जाके पटक दूंगा। तो कहा थर्ड क्लास में, कि थर्ड क्लास में पांच रुपया लगेगा, मैं तुम्हारी बीबी के साथ बैठूंगा, तू रिक्शा आगे चलाएगा। बोल। हमारी आदत है। अभी मैंने क्या दिया आपको? कायम चूर्ण दिया है। क्या दिया है? कब्जी मिटाने का चूर्ण दिया। और ये चूर्ण कौन सा? मुस्कान की कब्जी मिटाने का चूर्ण। इसलिए सुबह सुबह आदत डाल लो, जैसे ही सुबह आंख खुले, आंख खुलते ही हम्म, तबीयत से माँ लक्ष्मी प्रणाम। <laughs> मैं सच्ची कहता हूं, ये एक मिनट की चाबी आपकी ऐसी होगी, जिसने अपने दिन की शुरुआत की है मुस्कान से, उसका पूरा दिन भरा रहता है सौभाग्य से, पूरा दिन उसका आनंद से रहता है। दिन की जैसी शुरुआत करोगे पूरा दिन वैसे रहेगा। और हां, दूसरा काम भूलना मत, जैसे ही खड़े हो, खड़े होने के साथ दूसरा काम घर में कर लो, और वो है सबको प्रणाम कर लो। क्या कर लो? जो लोग सुबह सुबह दो काम करते हैं, अपने सुबह की शुरुआत प्रणाम से कीजिए और मुस्कान से कीजिए, इसका परिणाम निकल कर आता है। अगर आपने प्रणाम से दिन की शुरुआत की तो माइतों का जो रक्षा कवच है वो आपके शरीर पर अपने आप आ जाएगा और आप बड़े आराम से पूरा दिन बिताएंगे। सच्ची कहता हूं, जो व्यक्ति घर से रवाना होने से पहले अपने माँ बाप के हाथ अपने सिर पर रखवा कर उनका आशीर्वाद लेकर घर से रवाना होता है, उनका रक्षा कवच घर से लेकर रवाना होता है, वो ट्रक से भी टकरा जाए और उसका बाल भी बांका हो जाए तो प्रवचन देना बंद कर दो।
मां बाप का आशीर्वाद लेकर जो घर से निकलता है, उनको प्रणाम करके जो घर से निकलता है, उनकी दुआओं की दौलत लेकर जो घर से निकलता है। इसलिए सुबह सुबह की आदत डाल लो, घुटने टिका कर, हम्म, मम्मी पापा को क्या किया करो? प्रणाम किया करो। क्या किया करो? प्रणाम किया करो। याद रखना जिंदगी भर तक पत्नी हमारे लिए भगवान का दिया हुआ उपहार है। सब बोल लो, पत्नी हमारे लिए भगवान का दिया हुआ उपहार है, उसे खूब प्यार दीजिए, उसे लड़िए झगड़िए मत, क्योंकि वो भगवान का उपहार है। पत्नी आपकी जिंदगी में दिया हुआ भगवान का उपहार है, उसको खूब प्यार दीजिए। पर माता पिता उपहार में आए हुए भगवान हैं, उनको खूब सम्मान दीजिए। पत्नी भगवान का दिया हुआ उपहार हो सकती है, पर माता पिता भगवान का दिया हुआ उपहार नहीं है, वो तो उपहार में आए हुए साक्षात। बोलो तो वो जरूर बोलना जो मां बाप के पेट से पैदा हुआ है, और जो पत्नी के पेट से पैदा हुआ, मेरी सौगंध मत बोलना, देखता हूं अब कौन बोलता है। पत्नी भगवान का दिया हुआ उपहार है, उसे खूब प्यार दीजिए, पर मां बाप उपहार में आए हुए भगवान हैं, उनको खूब शाबाश इंडिया। संकल्प करो, रोज सुबह उठकर अपने आदरणीय पूज्य मम्मी जी और पापा जी को घुटने टिका के, क्या टिका के बोल लो तो, क्या टिका के, जोर से बोल लो, क्या टिका के, घुटने टिका के प्रणाम करेंगे। याद रखना, जो व्यक्ति सुबह उठकर अपने माँ बाप के सामने घुटने टिका देता है, उस आदमी को जिंदगी में कभी भी घुटने टिकाने की जरूरत नहीं पड़ती। दावा कर रहा हूं, दावा, जिसने अपने मां बाप के सामने घुटने टिका दिए, गारंटी के साथ कहता हूं, उसको जिंदगी में कहीं भी घुटने टिकाने की जरूरत। जोर से बोलो, जोर से बोलो, इतना जोर से बोलो कि मेरी आवाज दब जाए, नहीं पड़े। पहला काम सुबह उठते ही मुस्कान, और दूसरा काम बड़े बुजुर्गों को प्रणाम करके उनको धोख लगा के अपने दिन की शुरुआत कीजिए। और हां, सुबह उठते ही अब अपने अपने जीवन की थोड़ी मरम्मत करते हैं, और सुबह उठते ही अपने पौन घंटे अपने शरीर के स्वास्थ्य के लिए जरूर लगाइए। मॉर्निंग वॉक कर सकते हैं तो कर लीजिए, क्योंकि सौ दवा और एक हवा एक बराबर होती है। हम्म? सौ दवा खाओ, एक हवा खाओ। दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, कुछ लोग दवा खाकर स्वस्थ जीवन के मालिक बनते हैं और कुछ लोग सुबह की हवा खाकर स्वस्थ जीवन के मालिक बनते हैं। दवा खाओगे तो साइड इफेक्ट होगा और हवा खाओगे तो साइड इफेक्ट भी मिट जाएगा। सुबह सुबह पौन घंटा अपने आप के लिए दीजिए, योगासन कर लीजिए। अब ये स्वास्थ्य सप्ताह आएगा ना, और अपन तब योगासन सीखेंगे कि किस रोग को मिटाने के लिए कौन सा योग करें। हम अपने डॉक्टर खुद बन सकते हैं। जिंदगी में किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है। जो व्यक्ति रोज सुबह योगासन कर लेता है, प्राणायाम कर लेता है, ध्यान कर लेता है, ईश्वर की प्रार्थना कर लेता है, वो व्यक्ति अपना डॉक्टर खुद होता है।
उसको जिंदगी में किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं होती। एक गांव में एक डॉक्टर ने अपना क्लिनिक खोला, क्लिनिक का उद्घाटन था तो गांव वालों ने कहा डॉक्टर साहब आप गलत गांव में आ गए हैं, क्योंकि हमारे यहां सब लोग हम योगासन करते हैं, हमारे यहाँ कोई बीमार पड़ता ही नहीं है, आपके क्लिनिक यहाँ नहीं चलेगा। डॉक्टर ने कहा ऐसा कोई होता है क्या कि योगासन करें? अरे साहब हम सही कहते हैं, आप किसी और गांव में जाओ, अपना क्लिनिक खोलो, यहाँ बेकार आप मेहनत करें, यहाँ कोई बीमार नहीं पड़ता है। इतने में लोगों ने देखा कि एक शव यात्रा जा रही है। डॉक्टर ने पूछा ये कौन है, तो लोगों ने कहा ये डॉक्टर साहब है। क्या है? ये डॉक्टर साहब जा रहे हैं। तो कहा मतलब ये डॉक्टर साहब जा रहे हैं, इसका मतलब इस गांव में डॉक्टर रहते हैं। रहते तो हैं पर हम में कोई बीमार नहीं पड़ते, तो खाली बैठे बैठे खुद ही मर के निकल जाया करते हैं। योग करने वाला हमेशा निरोग रहता है, जो करते हैं योग वो सदा रहते हैं निरोग। तो हम जो अब अगला सप्ताह आ रहा है वो तो रामबाण दवा बनकर आएगा, किस रोग को कौन से योग से हम मिटाएंगे। पर मैं आपको अभी ये जरूर प्रेरणा दूंगा, सुबह उठकर ऊर्जावान बनिए और ऊर्जावान बनकर थोड़े योगासन कर लीजिए, थोड़ा प्राणायाम कर लीजिए, थोड़ा, थोड़ा, थोड़ा प्रार्थना कर लीजिए, थोड़ा ईश्वर का ध्यान कर लीजिए। सुबह सुबह की शुरुआत आनंद उमंग मिठास से कर लीजिए। किससे कर लीजिए? आनंद उमंग मिठास से कर लीजिए अपने हर दिन की शुरुआत। और हां, योगाभ्यास करने के बाद ईश्वर के नाम अपने 24 मिनट जरूर दीजिए। याद कीजिए एक दिन में कितने घंटे होते हैं, याद कीजिए एक दिन में कितने घंटे? 24 घंटे। और एक घंटे में कितने मिनट? भगवान हमें रोज 24 घंटे देता है, हर घंटे में 60 मिनट देता है, प्योर निःशुल्क। कोई शुल्क लेता है? कोई किराया लिया जाता है? बिल्कुल 100% फ्री, मुफ्त में मिलता है। और जब हमें रोज वो मुफ्त में हमें 24 घंटे दे रहा है, कुछ मत कीजिए। आप सब लोगों से अनुरोध करता हूं, मैं नहीं कहता भगवान का भजन करो, मैं नहीं कहता मंदिर जाओ, मैं नहीं कहता थानक में जाओ, मैं नहीं कहता सामायिक करो, मैं ये कहता हूं उसका कर्ज उतार लो। वो रोज हमें 24 घंटे देता है, हर घंटे में 60 मिनट देता है। आप कुछ मत करो, वो आपको 60 मिनट देता है ना, 59 मिनट आप यूज करो, 1 मिनट उसके नाम निकालो। चलो बुद्धि लगाओ, वो हमें हर घंटे में 60 मिनट देता है, हर घंटे में, हर दिन 24 घंटे देता है और हर घंटे में हमें 60 मिनट देता है। कुछ भी मत कीजिए, 59 मिनट खुद के लिए, 59, 59 मिनट खुद के लिए रखिए, केवल 1 मिनट उसके नाम निकालिए और हर घंटे भी 1 मिनट निकालिए, तो 24 घंटे में हाथ जोड़ो, खुद के लिए संकल्प करो, मैं एक कर्जदार नहीं रहूंगा। अगर वो रोज मुझे बिना शुल्क बिना किराया लिए रोज मुझे कितना दे रहा है, रोज मुझे कितना दे रहा है, कितने दे रहा है?
24 घंटे दे रहा है, हर घंटे में 60 मिनट दे रहा है, मैं हर घंटे का एक मिनट निकालूंगा और इस तरह 24 घंटे में 24 मिनट तक उसका भजन करूंगा, उसकी आराधना करूंगा, उसको अपने द्वारा समर्पण करूंगा, क्योंकि वो मुझे छप्पर फाड़ कर दे रहा है, मैं कम से कम जेब फाड़ कर उसके लिए जरूर निकालूंगा। वो मुझे छप्पर फाड़ के दे रहा है, मैं उसके लिए जेब फाड़ कर जरूर निकालूंगा। अपने आप को यह मोटिवेशनल प्रेरणा देते हुए संकल्प लीजिए, जल्दी जगेंगे, जगकर मुस्कुराएंगे और उसके बाद घर के बड़े बुजुर्गों को प्रणाम करेंगे। अगर आपके बड़े भाई भी साथ रहते हैं ना, तो उनको भी, आप में कोई दो सगे बड़े भाई है क्या यहाँ पर? कौन है दो सगे भाई जो साथ साथ रहते हो? हैं? आप दोनों साथ साथ रहते हैं, चलिए खड़े होइए। बड़े कौन है आप में? आप बड़े हैं, आप छोटे हैं, तो आपके घर में क्या संस्कार है कि रोज सुबह उठकर बड़े भाई साहब को प्रणाम करने? नहीं है ना? चलो आज अच्छी आदत डाल लो। सामायिक में बैठे ना, सामायिक में श्री गणेश कीजिए, प्रणाम का श्री गणेश कीजिए। अरे मैं आपको इतिहास की महान कहानी बताना चाहता हूं। भगवान श्री महावीर जब धर्म देशना में बैठे प्रवचन दे रहे थे, सिर पर मटकी लिए हुए एक गरीब महिला उधर से गुजरी। ध्यान से लीजिएगा घटना को। सिर पर मटकी लिए हुए गरीब महिला उधर से गुजर रही थी और अपने आसन पर बैठे हुए महावीर ने उस गरीब महिला को देखा तो प्रवचन देते हुए महावीर खड़े हो गए। जीवन में पहली बार ऐसा हुआ उनके। वो प्रवचन देते हुए अपने समोसण में खड़े हो गए, बाहर निकल कर आए और उस गरीब महिला को प्रणाम किया जिसके सिर पर छाछ की मटकी रखी हुई थी। सारे शिष्य भौचक के रह गए। कहा प्रभु आप तो तीर्थंकर हैं और आप एक गरीब महिला को प्रणाम कर रहे हैं। महावीर मुस्कुराए और कहने लगे, ये गरीब महिला सामान्य महिला नहीं, ये वो महिला है जिसकी कोख में मैं 83 83 दिन तक इसकी कोख में रहा। ये वो कौन है, कौन है, याद आ गया, ब्राह्मणी है जिससे मेरा गर्भांतरण हुआ था। अरे जब तीर्थंकर भी अपने माँ बाप के सम्मान में खड़े होने का गौरव प्राप्त करते हैं तो हम लोग तो ऐसे नहीं हम लोग। मैं बताऊं, हम जिस घर में पैदा हुए ना, हम पांच भाई थे। हमारे घर का नियम, पहले पांचों भाई मिलकर अपने मम्मी पापा को घुटने टिका के धोख लगाते। अब क्या होगा, फिर बारी आती भाइयों में, सबसे बड़े भाई साहब खड़े रहते, फिर बाकी के चार भाई साहब घुटने टिका के प्रणाम करते। दो भाई फिर खड़े रहते, फिर तीन भाई उन दो को प्रणाम करते, फिर तीन खड़े रहते, फिर दो बचते वो उनको प्रणाम करते, फिर चारों खड़े हो जाती है। ललित प्रभु उन चारों भाइयों को घुटने टिका के प्रणाम करता और अपने दिन की शुरुआत करता। ठीक है ना, अपने दिन की शुरुआत। आज भी मैं आपको उदाहरण दूं, ये जो भाई साहब खड़े हैं ना सामने, जिनके हाथ में मोबाइल है, ये हमारे सगे बड़े भाई साहब हैं।
गौरव इस बात का है, भाई तो सबके होते हैं, पर हमें संत बने हुए आज बयालीस साल होने आए हैं। मैंने राम लखन की कहानियां सुनी तो बहुत है, पर ज़िंदगी में चरितार्थ होती हुई हमें अपनी ज़िंदगी में देखी है कि कोई गृहस्थ के बड़े भाई अपने संत बने हुए छोटे भाइयों को कैसे संभाल सकते हैं। ये पूना से बेंगलोर तक हमारे साथ पैदल आए हैं। मेरा बारी आती सबसे लम्हे, सबसे छोटा था, तो मेरे गोडे मजबूत हो गए। पहले मम्मी पापा को धोख लगाओ, फिर इन चारों बड़े भाइयों को धोख लगाओ। गौरव इस बात का बता रहा हूं, आज जिस घर में हम पैदा हुए तो उस घर की सबसे बड़ी संतान पैंसठ साल की है और उससे छोटी संतान बासठ साल की है। प्लेटफॉर्म पर भी अगर बासठ साल का भाई अपने पैंसठ साल के भाई को मुंह देखेगा तो खड़े खड़े प्रणाम नहीं करेगा। ये महान कुलवान लोगों के घर के माइतों के दिए हुए महान संस्कार होते हैं, जहां पर छोटा भाई अपने बड़े भाई को भी घुटने टिका के प्रणाम करने का सौभाग्य लेता है। हाँ, दोनों साथ रहते हैं, क्या अच्छा लगता है साथ रहना? भगवान से क्या प्रार्थना करूं, हमेशा साथ ही रहे, हमेशा साथ ही रहे। वैसे आप हमारे यहाँ अगर आते रहने तो हमेशा साथ ही रहोगे, अलग हो ही नहीं पाओगे। हम्म? तो आज से नियम ले लो, कभी अलग होगे तो हमसे सलाह लेके होगे, अपने आप नहीं होगे। पक्की बात, पक्की बात। आपकी धर्मपत्नी आई है क्या? कौन है जी इनकी धर्मपत्नी जी? अच्छा, वो बहुत पीछे, बहुत पीछे, ठीक है, ठीक है। तो आप भी देरानी जेठानी दोनों आई हैं क्या? शाबाश इंडिया, ताली बजाइए। दोनों भाई भी आए हैं, अपनी धर्मपत्नियों को भी लेकर आए हैं। धर्म के संस्कार तो बहुत अच्छे हैं। चलो आज से नियम ले लो, सुबह रोज उठकर अपने बड़े भाई को पांव छू के प्रणाम किया करो। एक बार पांव छुओ तो, बड़े भाई के पांव छुओ तो, हाँ शर्म मत खाओ, शाबाश। और जब छोटा भाई पांव छुए ना तो उसको अपने गले लगा लिया करो। एक बार गले लगाओ तो, गले लगाओ तो, गले लगाओ तो। इसको कहते हैं राम भरत का मिलाप हो जाता है। इसको कहते हैं घर स्वर्ग बन जाता है। इसको कहते हैं घर में मिठास घुल जाता है। विराजिए, अपने घर में ये संस्कार डालिए। अगर देरानी सुबह उठकर आपके पांव छुए तो केवल माथे पे हाथ मत रखो। बहू अगर सुबह उठकर आपके पांव छुए तो माथे पे हाथ मत रखो। अरे आशीर्वाद रोज दो, पर कभी-कभी गले लगने का उसको सौभाग्य भी दो, ये मिठास और माधुर्य भी दो कि भाई भाई अपन साथ हैं। मैंने सुना है साल में एक बार ईद आती है, पर याद रखना जो भाई भाई सुबह उठकर आपस में गले लग जाते हैं उनके तो साल में तीन सौ पैंसठ दिन ईद होती है, तीन सौ पैंसठ दिन दिवाली होती है और तीन सौ पैंसठ दिन होली होती है। जहां सुबह उठकर भाई भाई आपस में गले लग गए, प्रणाम कर लो, योगासन कर लो, प्राणायाम कर लो, प्रभु का भजन कर लो। और हाँ, अब आते हैं नाश्ते की प्लेट पर। ले लो प्लेट, नाश्ते की प्लेट ले लो। क्या क्या खाने की इच्छा है? मालपुआ, क्या क्या खाने की इच्छा है? कुछ समोसे, कचौली, कुछ कुछ मिर्ची बड़े। जोधपुर में पहुंच गए तो हम्म, खाने के हम्म, सुबह सुबह ये गरिष्ठ भोजन मत लीजिए।
आपको बता रहा हूं, जो आपके सामने प्रवचन दे रहे हैं ना, मैं अपनी पूरी जिंदगी में आज तक कभी अस्पताल नहीं गया। और उसका मूल कारण रहता है आहार और भोजन पर रखा जाने वाला संयम। अगर आप सुबह सुबह यही गरिष्ठ पदार्थ खा रहे हैं, कभी इडलियां खा रहे हैं, कभी सांबर बड़े खा रहे हैं, और कभी वो, वो, वो डोस, डो, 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 डोसा खा रहे हैं, और कभी वो मिर्ची बड़े कोफ्ते, और कभी वो, उम, आलू बड़े, कभी वो समोसे खा रहे हैं, सुबह सुबह आपका पेट गरिष्ठ हो जाएगा। हल्का फुल्का खाइए सुबह, फल खा लो, दूध पी लो, बस। पपीता है पपीता खा लो, एप्पल है एप्पल खा लो, कोई भी मौसम का एक फल खाया, फ्री हो जाओ। आप जितने हल्के फुल्के सुबह रहेंगे ना, आप एक दिन एक काम करना, कल आप केवल एक एप्पल और एक पाव पपीता और एक गिलास दूध पीना, और कल दिन भर चल के देखना आप कितने हवा में उड़ रहे हैं। और परसों सुबह चार समोसे, दो कचौली, एक डोसा और दो इडली और तीन सांभर बड़े खाकर फिर देखना, आ, सुबह सुबह गरिष्ठ भोजन मत कीजिए। सुबह खाओ राजा की तरह, दोपहर में खाओ प्रजा की तरह, और शाम को खाओ बीमार की तरह, तो सदा स्वस्थ ही रहोगे। ठीक है ना? अन्न को करो आधा, ठीक है ना, अन्न को करो आधा, शाक को करो दुगुना, पानी पियो तिगुना, हंसी को करो चौगुना, और पत्नी की तारीफ करो हजार गुना, हमेशा सुखी रहो। फिर देखना आपके क्या लाड प्यार होते हैं, क्या मस्त खाना आता है। तो मैंने कहा सुबह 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 का नाश्ता बहुत हल्का फुल्का कीजिए, और हाँ भोजन में भी ध्यान रखिए, ज्यादा तैलीय पदार्थ, आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। मैं आपको सही कहता हूं। ये एक तो रसोइयों के हाथ के खाना खाने की जो परंपराएं पड़ गई है ना, जीमणों में अपन जाते हैं, जीमणवारियों में, और वो तेल पे तेल डाल रहे हैं, घी पे घी डाल रहे हैं, केसर पर केसर डाल रहे हैं, उनका तो लग नहीं रहा है, लग रहा है जो लगा रहा है उसके बाप का लग रहा है, उनका क्या लग रहा है। ठोके जाओ, ठोके जाओ, ठोके जाओ, और अपन बारह बारह बजे तक खाकर आते हैं और रात भर सोए सोए डकारे मारते रहते हैं और सुबह उठकर बीमार पड़ते रहते हैं। ये रसोइयों का खाना जितना अपन ज्यादा खाएंगे ना, सात दिन अगर आप होटल का और रसोइयों का खाना खा लेंगे, आठवें दिन आएगा यार आज तो कढ़ी खिचड़ी खाऊं बस, आएगा ना, आएगा ना। सात दिन लगातार आप होटलों में खा के आ जाओ, सात दिन लगातार आप शादियों के जीवन करके आ जाओ, आठवें दिन धर्मपत्नी कहेंगे उग्यो गणो उग्यो, मैं तो धाप गयो बस, हमें आज तो तू बस कढ़ी खिचड़ी बना दे हमारे बस। इसका मतलब क्या हुआ? अंत तो गत्वा कढ़ी खिचड़ी शरणम स्वास्थ्य में घुसी हुई कड़ी खिचड़ी में यह कहना चाहता हूं, अगर हम सादगीपूर्ण भोजन के मालिक बनेंगे ना, तो तय मानकर चलना हम स्वस्थ जीवन के मालिक बनेंगे। और हाँ, जितना मैंने कहा कि अपनी जीवन शैली को ठीक और परफेक्ट कीजिए, उतना ही मैं आपको कहना चाहूंगा अपनी कार्यशैली को भी परफेक्ट कीजिए। समय के पाबंद बनिए, समय पर चलने की कोशिश कीजिए, हर काम को समय पर निर्धारित कीजिए, अपनी सोच को हमेशा पॉजिटिव, नजरिए को हमेशा पॉजिटिव रखिए। अगर अपन नेगेटिव सोचते रहेंगे, नेगेटिव नेगेटिव गतिविधियां चलेगी। अगर अपन पॉजिटिव पॉजिटिव सोचते रहेंगे, पॉजिटिव गतिविधियां चलेगी। फैसला हमें करना है। पूरा दिन अगर आपने दिन में शुरुआत में सोच लिया, हे जीव तुझे सुखी राम बनना है कि दुखी राम, तो मन क्या कहेगा? क्या कहेगा? सुखी राम। तो दुखी राम के काम क्यों करते हो? जब मन चाहता है सुखी राम, तो आदमी क्यों करता है दुखी राम के काम? तो सुबह सुबह ही निर्णय कर लो, मुझे सुखी राम जीना है। और सुखी राम जीने के लिए अपनी विचार शैली को बिल्कुल परफेक्ट रखना है। कुछ लोग हमेशा दूसरों का गलत सोच के खुश होते हैं, कुछ लोग हमेशा दूसरों के अच्छा सोच के खुश होते हैं। एक शहर में क्या था, सासू बहुओं का दो क्लब बना। बहुत ध्यान से सुनिएगा, आप कल तक हंसते हुए आएंगे आएंगे तो तो सासुओं बहुओं का दो क्लब बना और इतना कंपटीशन चलने लगा। अगर सासू माताओं ने नेत्र का शिविर लगाया आंखों का, तो बहुएं भी लगाएगी। अगर सासू माताओं ने हड्डियों का शिविर लगाए तो बहुएं भी लगाएगी। अगर सासू माँ होटल में खाना खाने जा रही है, बहुएं भी जाएगी। दोनों क्लब who बहू, जो काम ये करे वो वो करे, कंपटीशन चल रहा था। एक बार सासू माताओं के क्लब की माताओं ने निर्णय लिया, हम सब घूमने के लिए सात दिन बाहर जाएंगे। बहुओं को जैसी खुशबू लगी, उन्होंने कहा अपन भी जाएंगे। पता लग गया मसूरी जा रहे हैं, अपन भी जाएंगे। रवाना हुए, आगे आगे सासुओं की गाड़ी चल रही थी, पीछे कौन आदमी कैसे शुभ और अशुभ चिंतन से गुजरता है और उसके कारण उसका जीवन कैसे प्रभावित होता है। आगे आगे सासुओं की गाड़ी चल रही थी बस, और पीछे पीछे बहुओं के क्लब की बस। बहुओं ने कहा अपने ड्राइवर से, चल रहे इन सासुओं को पीछे पछाड़, उनकी गाड़ी पीछे कर, हमारी गाड़ी आगे। उनकी गाड़ी आगे गई तो सासुओं ने अपने ड्राइवर से कहा, इस गाड़ी को पीछे करे, बहुएं हमसे आगे कैसे आ गई? कभी उनकी आगे, कभी उनकी पीछे, कभी उनकी आगे, कभी उनकी पीछे। और इस घमासान में सासुओं का जो बस थी वो खड्डे में जाके गिर पड़ी। पूरी की पूरी चार गुलाची मारकर खड्डे में गिर गई और आग लग गई। सारी सासुएं जिंदी जल गई, सबके सब मर गई। बहुएं पीछे से बस पहुंची, देखा सासुओं की बस गिरी और सबके सब जल के खत्म हो गई। सबने एक बार शांति की सांस ली, बड़ी खुश हो रही थी, सब गई एक साथ गई, माथा पूरी खत्म। पर एक बहू यूं मुंह लटकाए बैठी थी, यूं मुंह लटकाए। संयोग से हम विहार करते वो उधर ही जा रहे थे, तो हमें लगा शायद ये इस बहू को इसकी सासू माँ बहुत प्रेम करती रही होगी, तो हमने उनको ढाढ़स बताया, बहन जी अब हो जाता है, शरीर है ये तो सबका नश्वर है, छूट जाता है, धर्म का उपदेश दिया। वो तो यूं बिल्कुल मुंह लटकाए। जब हमने ज्यादा उपदेश दिया तो उसने कहा, बाप जी मैं इसलिए नहीं रो रही कि मेरी सासू माँ इसमें जल के मर गई, मैं इसलिए रो रही हूं कि मेरी सासू माँ घर में ही रह गई।
अशुभ चिंतन, हम्म? अशुभ अशुभ चिंतन का अशुभ परिणाम। और जो व्यक्ति अशुभ चिंतन का मालिक होता है उसके सारे कर्म, मैं ये बताना चाहता हूं शुभ कर्म कैसे। कल ही एक महानुभाव आए हुए थे, आज वो तिरुपति गए हैं, जिन्होंने हमारा इंदौर में चातुर्मास कराया था। तो सच्ची घटना बता रहा हूं, सिंघवी परिवार के व्यक्ति, तो उन्होंने वहां पर क्या था, विचित्र व्यवस्था थी। पंडाल की व्यवस्था पुरुष लोग संभालते और भोजनशाला की सारी व्यवस्था उनके घर की महिलाएं संभालती। भोजनशाला में पुरुष नहीं संभालने का और पंडाल में महिलाएं नहीं संभालने का। तो सोमवार सोमवार उनका नियम था दादाबाड़ी जाने का, रामबाग में। तो वो शाम को ऑफिस से आए और आते ही अपने पत्नी से कहा चलो चलो चलो, नौ बज के दादाबाड़ी चलना है। उसने कहा देखो आज बड़ा साहब के यहाँ बहुत यात्री आए थे, दो तो बसें आई, खुले यात्री और आए, हम तो थक गए हैं, मुझसे नहीं चला जाएगा। और उसने कहा कैसी बात, आपने हर सोमवार सोमवार दादाबाड़ी जाते हैं, आज नहीं चलोगे, चलो चलो चलो। उसने कहा मैं कहा ना मैं नहीं चल सकती, बस कल अपने अगले सोमवार चलेंगे, बस मैं नहीं चलूंगा, अगले सोमवार जाएंगे, मैं थक गई। और उसने कहा क्या बात करती है यार, हर सोमवार गए। बगल में हाथ डाला, पत्नी को खड़ा किया, उठाया, कार में ले जाए और रवाना हो गए। कार लेके वहां दादाबाड़ी पहुंचे और जैसे ही दादाबाड़ी पहुंचे, दर्शन करके बाहर आए तो पति महोदय के नए नए आठ सौ रुपये के जूते गायब हो गए। क्या हो गए? आपको पता है भारत में बड़ा चमत्कार होता है। एक विदेशी आदमी भारत में आया और जैसे ही एरोड्राम के बाहर आया तो उसे किताब मिली और किताब की पहली लाइन थी जिसमें लिखा होता भारत चमत्कारों का देश है। क्या लिखा था? भारत चमत्कारों का देश है। वो सबसे पहले ताजमहल में गया, चार घंटा रहा, वहां कोई चमत्कार हुआ ही नहीं। फिर वो चलता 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 कुतुब मीनार पे गया, वहां भी कोई चमत्कार हुआ ही नहीं। आगरा में लाल किले पे गया, वहां भी कोई चमत्कार हुआ ही नहीं। बॉम्बे में इंडिया गेट पे गया, वहां भी कोई चमत्कार हुआ नहीं। चलता चलता बिरला मंदिर में पहुंच गया और वापस आया तो चमत्कार हो गया। और तब उसने विदेश में जाके लिखा, भारत में न तो ताजमहल में चमत्कार होते हैं, न कुतुब मीनार में चमत्कार होते हैं, न लाल किले में चमत्कार होता है, भारत में केवल मंदिरों में चमत्कार होता है। और चमत्कार ये हुआ कि उसका जूता गायब हो गया। तो वो दादाबाड़ी में दर्शन करके बाहर आए तो जूते गायब हो गए। अब उनके जूते गायब हो गए, इधर तो देखा जूते कहाँ हैं, जूते कहाँ हैं, जूते कहाँ हैं, जूते तो है ही नहीं। तो उनका यार जूते चले गए। तो अब पत्नी क्या बोलेगी बताओ तो, बोलो बोलो बोलो, अब सब लोग सोचो पत्नी क्या बोलेगी। कहीं बोली मैं पहले ही कहो था, कहीं बोली मैं पहले ही कहो था मत चलो, अपन अपन नहीं आते, अगर अपन नहीं आते तो आज जूते नहीं खोते। पति ने झट से पत्नी के कंधे पे हाथ रखते हुए कहा, बावड़ी तू ललितप्रभ जी Chandraprabhji की चेली होकर ऐसे सोचती है, अगर ये सोच, अगर आज अपन दादा बाड़ी नहीं आते तो एक जरूरतमंद आदमी को जूते कहां से मिलते। सोचने के दो तरीके हैं और ये तरीके ही हमारे जीवन का निर्माण करते हैं। प्रार्थना करता हूं भगवान से हम अपनी जिंदगी के इंजीनियर खुद बनते हैं। बातें काफी अधूरी रह गई, समय पूरा हो गया है, पर हम अपने जीवन के इंजीनियर बनते हैं और अपने जीवन का निर्माण।